तो अरे इतनी भी छोटी नहीं हूँ। मैंने कहा बिल्कुल छोटी नहीं हूँ मैं, मैं तो बहुत ज्यादा बड़ी हूँ। तो एक्चुअली में क्या है, कोई सामने भी होता है तो मैं अपनी एज बढ़ा के और बताती हूँ।
हम्म।
उस वक्त Mannara मैडम भी आ गई हमारी, ठीक है। Mannara मैडम ने भी ताने मारना स्टार्ट किया। मैंने कहा Mannara अभी मैं उस दिमाग से नहीं हूँ कि मैं आपको समझा सकूँ। मतलब उस घर में मेरा ही सबसे ज्यादा फाड़ू गेम दिखता था सबको कि मैं ज्यादा अपने पॉइंट रखती हूँ, मैं सबसे बात करती हूँ और इंटरटेनिंग भी मैं अच्छी खासी हूँ।
हम्म।
तो मतलब लोग समझ गए थे कि ये रही, इनफैक्ट सबको पता था ये रही तो सबको बाहर भेजती रहेगी।
हम्म। नमस्ते, आज हमारे साथ हैं soniya bansal, जिसे आ, जिन्हें आपने अभी हाल ही में बिग बॉस 17 में देखा था। तो बहुत बहुत स्वागत है सोनिया आपका Navbharat Times के साथ। कैसी हैं आप?
बिल्कुल अच्छे हैं, आपको भी।
तो आपकी फिल्म आ रही है Dheera, जो 2 फरवरी को रिलीज हो रही है, तो उसके बारे में आप पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि क्या है और क्या उसे, अ, हिंदी ऑडियंस देख पाएगी या फिर, अ, उसे तेलुगु, अ, ऑडियंस तक ही सीमित रहेगी वो?
आ, हिंदी भी देखेंगे क्योंकि वो आ, कोई ना कोई प्लेटफॉर्म पे फिर से रिलीज होने वाली है, जैसे कि अमेज़न है, नेटफ्लिक्स है, जो भी लेगा।
हम्म।
बट अभी तो थिएटर रिलीज है, तो अभी थिएटर में ही चलेगा वो। तो बट वो फिल्म बहुत अच्छी है, इनफैक्ट मेरी फर्स्ट फिल्म है Dheera. तो और उससे काफी ऐसा है कि ऐसा रोल भी मैंने नहीं किया था, बट अभी फिलहाल में मुझे वैसे ही रोल आते हैं, तो वो वो भी मुझे थोड़ा कट ऑफ करना है क्योंकि मेरा एक डॉक्टर का रोल है वहाँ- उसमें। बट बहुत अच्छा स्टोरी भी है, स्टोरी भी बहुत अच्छा है। मतलब जो स्टोरी है वो थीम, जो लड़का है हीरो, वो थीम में देखता है मुझे, मतलब ऐसी लड़की सुंदर सी, बट मैं होती नहीं हूँ, प्रेजेंट में कोई और लड़की थीम करता रहता है।
अज्यूम करता है वो आपको।
तो वो एक फिल्म का ऐसा ट्रैक है वो पूरी फिल्म में, बट स्टोरी बहुत अच्छी है।
अच्छा, तो ये, आ, इसका ऑफर आपको बिग बॉस में जाने के पहले मिल गया था या उसके बाद?
नहीं, म- म- मैंने ये फिल्म करे मुझे एक साल हो चुका है ऑलरेडी। आ, मैंने वाइजैक में शूट किया था, मैंने हैदराबाद में शूट किया था, तो ये काफी टाइम हो गया है इसको। बिग बॉस रिसेंटली में मैंने किया, उसके पहले ये फिल्म के बाद मैंने एक और फिल्म कर ली है, उसका यस बॉस है, वो फिल्म आने वाली वो भी। और अ, उसके बाद मैंने बहुत सारे म्यूजिक वीडियो किए, मैंने बिग बॉस किया, अभी ये रिलीज पे है। तो ऐसा काफी चल रहा था। <laughs> बट ये फिल्म को मैंने काफी टाइम हो गया करें।
अच्छा।
और उसमें मेरा लुक भी बहुत अलग है क्योंकि लुक में मैं थोड़ी हैवी भी हूँ।
तो आप,
<laughs> तो बट
अच्छा, वेट पुट ऑन किया है आपने?
हाँ, मतलब उस टाइम मेरा वेट बहुत ज्यादा बढ़ रखा था, तो अभी मैंने ठीक किया।
वो स्क्रिप्ट की डिमांड थी या फिर अ, मतलब नेचुरल था उस टाइम?
नहीं, स्क्रिप्ट की डिमांड नहीं थी एक्चुअली, मेरा तबीयत डाउन था उस वक्त, कुछ प्रॉब्लम्स थी, तो उसलिए मेरा वेट बहुत ज्यादा गेन हो रखा था, तो इसलिए मेरे थायराइड वगैरह ऐसा कुछ इशू हुआ था, मेडिकल इशू हुआ था, तो इसलिए।
अच्छा, तो इसके लिए अप्रोच कैसे किया गया? मतलब जैसे कि अभी आपने TV किया तो अभी लोग आपको बिग बॉस के उससे ही जान रहे हैं, उसके पहले आपकी जर्नी कैसे शुरुआत हुई, कैसे आपका इस फील्ड में आना हुआ?
आ, मेरा इस फील्ड में आना हुआ, मैं एक जॉब कर जॉब करती थी एज अ कॉल सेंटर में स्टार्टिंग में। फिर मैंने एक कॉर्पोरेट ज्वाइन ज्वाइन किया था जिसमें काफ़ी पॉलिटिकल काम होता था, जैसे कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह ऐसे छपाई जितनी भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं जैसे गवर्नमेंट्स के, तो मैं ज़्यादातर गवर्नमेंट्स के काम में रही थी। अभी रिसेंटली में मैं फिर उसके बाद जॉब छोड़ने के बाद भी मैंने एक्टिंग लाइन चालू तो किया, बट मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कैसे क्या करूं, क्योंकि एक दिमाग में है कि मैं एक्टिंग कर सकती हूँ, मैं बहुत अच्छा काम कर सकती हूँ, बट मेरे फाइनेंशियली चीज़ों को लेके मैं बहुत ज़्यादा ऐसे रहती थी कि नहीं मुझे काम करना ही पड़ेगा, एज अ जॉब करूँ या फिर मैं इंडिविजुअल में कोई और काम करूँ।
हम्म।
तो फिर मैंने अपना काम खुद का डाल लिया साइड वाइज, और मैंने एक्टिंग भी कंटिन्यू किया। तो स्टार्टिंग में मुझे नहीं पता था कि मुझे कैसे क्या प्रोजेक्ट वगैरह करना चाहिए, नाउ मुझे सब पता है कि मुझे किस डायरेक्शन में काम करना है। तो ऐसे ही मेरी जर्नी ज्यादा लंबी नहीं रही, बस शॉर्ट रही है, क्योंकि मैंने 2017 से स्टार्ट किया था। 17 में भी मतलब थोड़ा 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 आधा काम कर रही हूँ, आधा ऐसा है। मतलब 18 से एक फिल्म मिली थी, उसमें थोड़ा सा काम किया, मतलब ऐसे मेरा जर्नी रहा है। बट ये फिल्म में मेरा काफी इनपुट रहा है, क्योंकि आ, ये साउथ की मेरी फर्स्ट फिल्म है।
ओके, तो आपने इसके पहले कौन सी फिल्में की हैं? क्योंकि जैसे कि आप
इससे पहले मैंने एक डुबकी फिल्म की है, जिस हाँ डुबकी एक फिल्म की थी मैंने, जिसमें मेरा कॉप का रोल था, और इनफैक्ट स्टोरी बहुत अच्छी थी, मेकिंग थोड़ा सा मुझे नहीं ठीक लगा, क्योंकि मैं बहुत अच्छा कर सकती हूँ, जैसे एक्टिंग में भी मैं अपनी एक्टिंग को लेके मैं ऐसी श्योर नहीं रहती हूँ, क्योंकि मेरे ज- अंदर जितना निकाला जाता है मैं उतनी ही पॉलिश होती हूँ।
हम्म।
तो उस वक्त मेरा एक्टिंग का अ, अच्छा था, बट शायद वो कुछ ना कुछ मिस कम्युनिकेशन डायरेक्टर के साथ में मुझे ऐसा लगा, बट मैं उससे बेटर कर सकती थी। बट ठीक है, वो स्टोरी बहुत अच्छी लगी मुझे, क्योंकि मैं मेरी अ, जो मॉम है वो हमेशा चाहती थी कि मैं एक पुलिस यूनिफॉर्म में मुझे देखना चाहती थी <laughs> क्योंकि अ, उधर मेरे फादर है वो भी आर्मी से हैं, तो और मैं भी जाना चाहती थी, बट किस्मत का खेल है, नहीं जा पाई।
तो मेरी मॉम ने जब वो फिल्म देखी तब भी यही बोल रही, नहीं बेटा अभी भी ट्राई कर सकते। मैंने कहा नो मॉम अभी हो गया। फिर उसके बाद मैंने एक सूरवीर करके एक वेब सीरीज की है हॉट स्टार के लिए।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे मैंने काम किया है, थोड़ा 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 मैं करती गई हूँ। अभी भी रिसेंटली मैं जो बिग बॉस भी गया तब भी मैं अभी मेरी भी और भी लाइनअप है प्रोजेक्ट। तो TV इंडस्ट्री में मुझे वैसे भी नहीं जाना था, TV इंडस्ट्री में जाना होता तो पहले ही मैंने वो अपना लिया होता, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी काम इतना है कि आ, मैं इंडस्ट्री में करूं या मैं अपना खुद का करूं, तो मुझे प्योरिटी वाला काम चाहिए जिससे मैं दिखूं।
हम्म।
तो मुझे ये फिल्म इंडस्ट्री बेटर लगती है।
अच्छा, मैं मतलब आपने जितना भी बताया मैं थोड़ा सा और डिटेल में जाना चाहूंगी कि जैसे कि आप आगरा की रहने वाली हैं, आपके बारे में बहुत ज्यादा जानकारी गूगल पे मौजूद नहीं है।
ओके।
लोग सर्च करते हैं कि सोनाली बंसल बायोग्राफी, सोनाली बंसल,
पहली बात तो सोनाली नहीं है, मेरा नाम सोनिया है।
Soniya Bansal, sorry sorry, Soniya Bansal biography, Soniya Bansal relationship status और इंस्टाग्राम, बिग बॉस, ये तीन चार चीजें आपके बारे में सर्च होती हैं।
yes.
तो उसके बारे में मैं थोड़ा बायोग्राफी के उस पे कि कैसे आपका आगरा से सफर शुरू हुआ, और जैसे आपने बताया कि आपकी फैमिली, अ, मतलब आपके फादर आर्मी से हैं और आपको उस फील्ड में जाना था लेकिन आप नहीं गई, आपने एक्टिंग में करियर बनाया। तो कैसे कोई ऑब्जेक्शन नहीं हुआ आपको एक्टिंग बनना था और आपने कॉल सेंटर में जॉब की, तो वो थोड़ा सा आप स्कूल कॉलेज और थोड़ा सा एक्टिंग के थोड़ा सा वो बताइए ब्रीफ में।
अम, मैं पहले तो आगरा से बिलोंग करती हूँ। मैं मेरी जो जर्नी है वो आगरा के पास में ही एक अ, घर है मेरा, तो वहाँ पे मैं काफ़ी टाइम रही। इनफैक्ट मैंने पीजी ज्वाइन कर लिया था और मैंने वहीं से पढ़ाई की।
हम्म।
जैसे कि मैंने ट्वेल्थ के बाद मैंने जो भी पढ़ाई की है वो भी मैंने स्टडी और मैंने जॉब साथ साथ में किया है, ठीक है। मैंने ऐसे नहीं, बट uh, मुझे एक्टिंग का ऐसा बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि एक्टिंग एक्चुअल में होती क्या है। हम बस ये जो फिल्म देखते हैं तो बस मुझे ये पता था कि ये फिल्म है, बट uh, मुझे नहीं पता था कि ये लोग ऐसे हैं, ये मेकिंग करते हैं या ऐसा कुछ है, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं।
हम्म।
और uh, मैं जब दिल्ली शिफ्ट हुई थी तो दिल्ली में मेरे एक दो फ्रेंड्स you know मेरे लुक को देख के बहुत ज्यादा मुझे पिंच मारते थे कि तुम्हारा लुक, तुम्हारा ऐसा पर्सनैलिटी ऐसा लगता है कि कोई एक्ट्रेस को देख रहे हैं। मैंने कहा एक्ट्रेस क्या होता है? <laughs> तो बोले एक्ट्रेस मतलब देखो ये एक्ट्रेस है वह एक्ट्रेस है, ऐसे करके बात करते थे। तो फिर मेरे एक दो फ्रेंडों ने भी काफी अ, बोला कि नहीं आपको है ना मॉडलिंग में ट्राई करना चाहिए, आपका हाइट वगैरह बहुत अच्छा है। मैंने कहा नहीं मुझे नहीं करना। और फिर अ, मेरा जब ट्रांसफर मुंबई में हुआ था तो मैं एक पीजी में ही रही थी जहां पर बहुत सारी एक्ट्रेस मॉडल रहती थी।
तो मैं उनको देख देखते
मैं आपको बीच मैं बीच में थोड़ा टोकूंगी। आपके फादर जब आर्मी में थे तो फिर आपने जॉब कॉल सेंटर को क्यों चुना और फिर वो किससे कैसे जुड़ी?
हाँ। हाँ, वो एक, हाँ मैं ना तैयारी करते हैं उसमें जब आपको जाना होता है, जैसे कि you know मेरे फादर का टाइम निकल गया था, आ, उन्होंने जो जॉब किया मुझे थोड़ा अच्छे लेवल पे करना था, तो मैंने आईएएस और पीसीएस की तैयारी की थी।
हम्म।
और मैंने मंडी म, आ, कौन सा है वो, कोई जगह है दृष्टि करके, ऐसे बहुत सारे वो है, उनमें मैंने ट्राई भी किया।
हम्म। जी। हम्म।
बट uh, मैंने दो चार जगह टेस्ट भी दिया। कभी कभी uh, मैंने देखा है कि किस्मत बहुत जरूरी है।
हम्म।
तो मेरे सब कुछ क्लियर होने के बाद कभी कभी मुझे इंटरव्यूज में मैं पास नहीं हो पा रही थी। जैसे कि आईएएस ऑफिसर जो होते हैं उनके इंटरव्यूज होते हैं, दो तीन इंटरव्यूज होते हैं जिसमें बहुत सारे लोग बैठ के सराउंडिंग में।
हम्म। हम्म।
तो उस वक्त मेरी एज के अकॉर्डिंग कभी कभी फिल्म एज भी मैंने बढ़वाया था डॉक्यूमेंट्स में <laughs> क्योंकि uh, मैं दिखती थी टॉल और uh, सब कुछ पर्सनालिटी वगैरह सब कुछ दबंग है, बट जब कोई मेरे डॉक्यूमेंट्स देखता था तो वो थोड़ा सा बच्ची है, ऐसे कैसे हो सकता है, तो उस वजह से भी थोड़ा सा हो रहा था। फिर uh, मैंने डॉक्यूमेंट्स पे भी थोड़ा सा एज इंक्रीज करवाया कि मैं सबको नजर में आऊं। फिर उसके बाद काफी ट्राई किया, मतलब I think मैंने दस पंद्रह ऐसे ही इंटरव्यूज दिए, टेस्ट दिए, सब कुछ देने के बाद भी कोई रिजल्ट, एक रिजल्ट था दिल्ली वाला, ठीक है, दिल्ली वाला रिजल्ट के बाद मुझे ऐसा लगा कि नहीं, आ, मैं और भी बेटर कर सकती हूँ, तो मैं इतना एफर्ट्स क्यों डाल रही हूँ। तो बीच में ही मैंने आ, तैयारी भी कर रही थी, बीच में मैंने एक इंटरव्यूज दिया अमेज़न में, मैं सेलेक्ट हो गई, मैं जाके अपने आराम से जॉब करने लगी। मैंने कहा छोड़ो, यहाँ पे उतनी सैलरी है उतनी वहां पर है, बट वो नाम होता है, वो मेरे फादर काफी मेरे को समझाते थे, जो आप जॉब कर रहे हो उसका कोई नाम नहीं है, जो आप करोगे वो नाम वाली चीजें होंगी।
हम्म।
तो मैंने कहा अब वो छोड़ो, मुझे एक्चुअली में क्या है, मेरी लाइफ थोड़ी प्राइवेट है, मैं बहुत बहुत हम्बल रहती हूँ, मुझे ज्यादा सो ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि मैं नाम बनाऊं ये करूं। ये भी अभी थोड़ा सा है क्योंकि मुझे उस लाइन में मैं आ गई हूँ, ठीक है, नहीं पहले नहीं था, पहले बड़ी शांति वाली लाइफ। तो फिर जब मैं उसमें आराम से जॉब करने लगी, फिर मुझे रहा ही नहीं कि मैं उस फील्ड में चली जाऊं। <laughs> मेरे फादर मेरे से बात करना बंद कर दिया उन्होंने उन्होंने कहा कि नहीं आपको वही लाइफ अच्छी लग रही है, दिल्ली में रहते हो आराम से, किसी के लेना देना नहीं है। फिर मैंने कॉर्पोरेट्स में ज्वाइन किया और कॉर्पोरेट्स में सारे के सारे गवर्नमेंट्स के ही लोग रहते थे। तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे अब मुझे उस फील्ड में जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि इससे मेरा बहुत बड़ा नाम है, क्योंकि मैं जिस कंपनी में जॉब करती थी उसमें भी अच्छे लेवल पे चली गई थी मैं। तो फिर मैंने कभी सोचा नहीं कि मैं उस पापा वाली लाइन में जाऊं कि मेरे फादर करते थे वही करूं। फिर मेरे फादर का भी दिमाग निकल गया था, क्योंकि हमारी सैलरी वगैरह इतनी इंक्रीज थी, इतना अच्छा पैकेज मिला हुआ था, तो कोई कुछ बोल नहीं रहा था।
हम्म।
फिर अचानक मेरी मम्मी का दिमाग अभी भी रहता है, अभी भी मैं एक्ट्रेस हूँ और कभी ना कभी वो टोन मारती हैं कि तुमने तैयारी नहीं की, तुमने ये नहीं किया, वो नहीं किया, उनका दिमाग रहता ही है। तो फिर उसके बाद मैं एक्टिंग में कैसे आई, वो भी मेरा ट्रांसफर हुआ यहाँ मुंबई में। ट्रांसफर नहीं होता तो शायद मैं उसी वाली लाइफ में होती, मैं नहीं आती। बट ट्रांसफर हुआ तो मैं सबके हॉस्टल में जो रह रही थी चार पांच लड़कियों के साथ, वो एक्टर मॉडल थी। और अम, मैं एक्टिंग में मैंने इतना बड़ा कोई अ, वैसा नहीं सीखा कि बहुत ज्यादा प्रेशर डाल के एक्टिंग क्लास सीखा है, बट मैंने ये सीखा कि एक्टिंग एक्चुअल में एक्टिंग है नहीं है।
हम्म।
एक्टिंग एक्टिंग है नहीं है, बट लोग इतना प्रेशर डालते हैं कि एक्टिंग है, ऐसा आपको करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए। देखो, एक तो पहली बात तो ट्रिक होती है कुछ समझने की, ठीक है, एक्टिंग में, कि जो आपको दिमाग में डालनी है।
हम्म।
तो वो जो लड़कियां हमसे ऑडिशन बनवाती थी, तो मैं उनको हमेशा बोलती थी, मैंने कहा पहली बात तो आप एक्ट करना बंद करो, <laughs> ये एक्ट नहीं चाहिए, क्योंकि हम फिल्म में क्या देखते हैं, कोई एक्ट कर रहा हो फिल्म में तो हम देखेंगे नहीं देखेंगे, हम अपनी अपनी चीजों से जोड़ के देखते हैं।
हम्म।
जब हमसे कोई बात करता है तो उसका नेचर कैसा होगा, उसका बिहेवियर कैसा होगा, उसका बॉडी लैंग्वेज कैसा होगा, वही हम देखते हैं, तभी हम कनेक्ट करते हैं, चाहे वो इमोशनल चीजें हो, चाहे वो फ्रेंडली हो, चाहे कोई रिलेशनशिप हो, कुछ भी हो।
हम्म।
तो मैं बहुत बार उनको को टोकने लगी, तो मेरी एक फ्रेंड थी जो मेरे रूम शेयर कर रही थी, तो उसने बोला कि सोनिया तुम बहुत अच्छा टेक्निकली आप अच्छा जानते हो एक्टिंग के बारे में। मैंने कहा जानने की बात नहीं है, मैं तो फिल्म देख रही थी, फिल्म तो मुझे फिल्में पसंद है नाइनटीन की, जो सनी देओल बॉबी देओल वाली, बट हाँ जैसे कि आज की एक्टिंग में और पहले की एक्टिंग में भी बहुत फर्क है, बट आज की भी टेक्निक मैं बहुत अच्छे से समझ गई हूँ, क्योंकि हम जब देखते हैं एक्टिंग में अ, कोई ओवर भी दिख रहा होता है तब भी हम कहते हैं क्या इसने किया, मजे नहीं आए, क्यों ओवर किया।
हम्म।
तो एक्टिंग की टेक्निक है, जो इंसान टेक्निक समझ जाए तो एक्टिंग की जरूरत नहीं किसी को सीखने की। तो मैं उनको बस एक्टिंग सिखाते सिखाते, मतलब ऑडिशन लेते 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 मैंने एक दिन सोचा कि ट्राई करेंगे।
हम्म।
ट्राई करने के लिए हमने सही फोटोशूट भी कराया। तो पहले मैं थोड़ी हैवी भी थी, मतलब वेट वेट गेन करके बैठी हुई थी, क्योंकि जॉब करती थी, खाने के अलावा कुछ काम था नहीं। <laughs> तो बस मैंने वेट कम किया, उसके बाद मैंने फोटोशूट कराया। फोटोशूट के बाद इनफैक्ट मेरे जितने भी सर्कल में जैसे मेरी फ्रेंड्स हैं, तो वो ऑडिशन वगैरह देते रहते थे। फिर मुझे एक फिल्म ऑफर हुई थी जिसमें मेरा छोटा सा ही काम था, बट मैंने कर लिया। मैंने कहा देखती हूँ, ट्राई तो मारो, है क्या मैं सच में एक्टिंग कैमरे के सामने।
हम्म।
बट मैंने एक्टिंग में कैमरे के सामने मैंने फेस किया तो मैंने कभी कैमरा देखा ही नहीं।
मैंने कभी कैमरा देखा ही नहीं कि कैमरा मुझे कैच कर रहा है। मतलब you know जब आप ये समझने की कोशिश कर लेते हो कि आपको कोई सराउंडिंग में कैच कर रहा है तो आप कॉन्शियस हो जाते हो। तो मैंने हमेशा ये सीखा कि आ, मैं बस फील्ड पूछती थी डायरेक्टर से। मैंने कहा अच्छा कैमरा यहाँ है, फील्ड इतना है, अच्छा मुझे इसी सराउंडिंग में अपना एक्ट करना है, दैट्स इट. बट जितने भी लोग आ, मेरा फर्स्ट टाइम था और बहुत लोग भी खड़े हुए थे सराउंडिंग में, तो मैं बस ऐसे देखती थी। मैं ये नहीं देखती थी कि ये लोग मुझे देख के क्या सोच रहे होंगे, क्या कर रहे होंगे, क्योंकि मैं ऐसी दिमाग की हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एक्टिंग में मेरे लिए बड़ा इजी हुआ कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंट बहुत है कि मैं किसी को भी ऐसा नहीं कि हाँ मेरे सामने कोई बड़ा एक्टर, इनफैक्ट मैंने एक फिल्म की थी Abhishek Bachchan के साथ में, तो मेरा फर्स्ट टाइम था, तो मैं बहुत थोड़ा सा ऐसा लगा कि मैं Abhishek Bachchan के साथ काम कर रही हूँ, मैं कैसे करूँ, कुछ गलती कर दी तो।
कौन सी फिल्म थी और कैसे उसके लिए अप्रोच किया गया, कैसे ऑफर?
तो आ, इसके लिए एक फ्रेंड डायरेक्टर है, उन्होंने ही अप्रोच किया था। और डायरेक्टर का नाम पात्री पार्थी बंद है, अभी रिलीज नहीं हुई, नेटफ्लिक्स के लिए फिल्म है वो।
अच्छा।
तो हाँ हाँ अभी रिलीज नहीं हुई। तो एक्चुअली मैं क्या है ना, उस टाइम मैं सोच रही थी कि मतलब जब मैं मिली नहीं थी, जब जैसे ही मैं Abhishek Bachchan से मिली इनफैक्ट, और एक्चुअली में क्या है कि एक थोड़ी सी मेरे अंदर टेक्निकली चीजें हैं कि मेरे सामने कोई एक्ट करने के लिए खड़ा हो जाता है तो मैं भूल जाती हूँ कि वो है कौन, क्या है क्या नहीं, बस दैट्स इट, मेरा काम।
हम्म।
तो जब सीन नहीं लगा था उससे पहले मेरे दिमाग में था यार क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। उसके बाद जैसे ही सीन में वैसे ही मैं भूल गई। तो ऐसे मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं एक्टिंग को ज्यादा माइंड पे लेते हैं ना लोग, तो एक्टिंग थोड़े से प्रॉब्लम आती है। एक्टिंग चिल करके करेंगे, शांति से मजे करके, कुछ एक्टिंग है ही नहीं है।
अच्छा, तो आपने कित,
तो मेरी लाइफ
कितनी उम्र में मतलब करियर शुरू कर दिया था एक्टिंग में, उस जॉब को छोड़कर?
जी एक्टिंग में मैंने अ, मैं आई थी तब अभी ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, अभी मुझे चार साल ही हुए।
अच्छा।
मतलब लॉकडाउन को छोड़े तो तीन चार साल ही हुए मुझे।
अच्छा।
लॉकडाउन का चला गया, लॉकडाउन में मैंने सोचा था मैं एक्टिंग को ड्रॉप करूँगी क्योंकि मेरा काम बहुत बढ़ गया था।
हम्म।
तो लॉकडाउन के बाद मैंने सोच लिया था, लॉकडाउन में ही सोच लिया था कि एक्टिंग वेक्टिंग मैं छोड़ देती हूँ, मुझे नहीं करना। एक्टिंग लॉकडाउन से पहले किया हुआ था बट उतना नहीं। लॉकडाउन के बाद मैंने किया, जब अ, मैंने छोड़ने का सोचा, डिसीजन लिया, फिर मुझे पे काम आने लगा। <laughs> काम आने लगा तो मैंने कहा ये कर लेती हूँ फिर देखती हूँ, ये कर लेती हूँ ये देखती हूँ, तो ऐसा हमेशा रहा।
तो
बट एक्टिंग शायद मुझे नहीं छुड़ाना चाहती, इसलिए मैं नहीं छोड़ना चाहती।
तो शुरुआत में पहला क्या किरदार आपने निभाया, क्या कितना बड़ा रोल मिला, ब्रेक कैसे मिला?
आ, मेरी आ, फिल्म है, एक फिल्म थी, आ, क्या नाम है उनका, शक्ति कपूर, बहुत सारे ऐसे एक्टर थे उनमें मैंने राहुल रॉय, इनमें मैंने एक एक्टर से जो लीड था उसकी गर्लफ्रेंड का रोल था, ठीक है।
हाँ। हाँ।
और वो गर्लफ्रेंड क्या है ना, थोड़ी सी स्टैंडर्ड टाइप की थी, तो उस टाइप का रोल था। बट था मेरा पूरी फिल्म में उसकी अ, उसकी वाइफ भी होती है और उसकी गर्लफ्रेंड होती है, तो गर्लफ्रेंड का जो ट्रैक है वो मेरा था।
ओके। और जैसे कि अभी आप काम कर रही हैं और आपकी अभी फिल्म आने भी आ, वाली है, आपके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लाइनअप में हैं। अगले पाँच साल में आप अपने आप को इंडस्ट्री में कहाँ पर देखती हैं?
मैं तो बहुत ऊपर देखती हूँ, बट uh, मुझे हाँ डेफिनेटली, क्योंकि मैं बीच में नहीं रहना चाहती, मैं अप होना चाहती हूँ। क्योंकि बीच में रहूंगी तो मेरे पास बहुत काम है, मैं इंडस्ट्री में समय बर्बाद नहीं करना चाहती। और डेफिनेटली वो जाऊंगी मैं, क्योंकि मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंट है कि मैं बहुत अच्छा कर सकती हूँ। हाँ, उस चीज को करने के लिए मुझे अपने आप को थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा, जिस तरीके से लाइन अप इंसान को करना होता है।
हम्म।
तो बस अभी वही चल रहा है, मैं कैसे क्या अपने आप को वहां तक लेके जाऊं, तो बीच का नहीं हूँ।
जी। ओके, मतलब काफी आगे देखती हैं। तो आपका जैसे कि आप हिंदी इंडस्ट्री को छोड़कर साउथ इंडस्ट्री के साथ आप अभी जुड़ी हैं, तो कोई जैसे कि पहले भी ट्रेंड रहा है कि जो बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस रही हैं उन्होंने अपना साउथ में करियर स्टैब्लिश किया, उसके बाद उन्होंने कम बैक किया Bollywood में। तो क्या आपका भी ऐसा कुछ प्लान है या वहां से ऑफर मिला इसलिए आप वहां कर रही हैं?
नहीं, वहां का मुझे ऑफर मिला। इनफैक्ट मैंने दो फिल्में कर ली, कंप्लीट हो गई, तीसरी भी चालू है।
हम्म।
बट मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे प्लानिंग नहीं करना चाहिए कि नहीं पहले हम साउथ में ट्राई करेंगे और फिर मैं इंडस्ट्री में Bollywood में करूंगी।
हम्म।
जहां पर भी काम मिलता है तो आपको कर लेना चाहिए, बट काम अच्छा होना चाहिए, that's it.
हम्म।
तो मैंने अ, ऐसा नहीं सोचा कि पहले साउथ में करूंगी, साउथ में भी मैं ट्राई कर, और अ, यहाँ पर भी चल रहे हैं काफी प्रोजेक्ट।
अच्छा, तो आपने अभी काफी काम कर लिया, तो क्या कभी आपसे कभी किसी ने कोई ऐसा फेवर मांगा, जैसे कि आजकल सुनने को मिलता है, लोग कभी कभी बताते हैं कास्टिंग काउच के बारे में बात करते हैं, तो कभी ऐसा कुछ आपके साथ हुआ सिनेरियो?
पहले
बा इन तीन चार सालों में जब से आप मुंबई आई और अभी तक आज तक के टाइम।
कास्टिंग काउच मतलब अप्रोच करते हैं कि कॉम्प्रोमाइज उस टाइप के, वो मेरे साथ में नहीं हुआ।
हाँ हाँ हाँ। चलिए।
<laughs> वो मेरे साथ में नहीं होता क्योंकि अम, मेरे जितने भी मैंने देखा है, पहली बात तो मैं डायरेक्टली बात नहीं करती हूँ, ठीक है, मेरे खुद बात करते हैं।
हम्म।
आ, दूसरा रहा मेरा स्टार्टिंग में ऐसा था कि अ, लोग ऐसे, जैसे मैं बात कर रही हूँ डायरेक्टली, मैंने जैसे मैंने स्टार्टिंग जो किया था, स्टार्टिंग मैंने एक फिल्म करने के बाद ही किया था, क्योंकि एक फिल्म जब मिली थी तो मुझे, मैं जॉब कर रही थी, आराम से ऑफिस में रहती थी, शूट करने गई थी और शूट करके मैं फिर से ऑफिस में चली गई।
हम्म।
फिर जब मैंने जॉब छोड़ा तब मुझे थोड़ा सा जाना स्टार्ट किया।
तो मैंने ये देखा, मैं पहली बात तो वो वाली लड़की नहीं थी कि बहुत पैशनेट हूँ कि एक्टिंग के लिए कुछ भी कर लूंगी।
हम्म।
वो मेरे में पहले से ही था कि एक्टिंग बाद की बात है, पहले सामने वाला क्या बोल रहा है आपको समझना पड़ेगा। तो अहमियत मेरी खुद की बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो कोई भी कुछ भी बोलता है तो मैं नहीं सुनती हूँ। जब मैं स्टार्टिंग में आई तो उन लोगों ने काफी, जैसे कि फिल्म है, आ, शाम का क्या प्लान है, मैंने, और मेरी आदत है कि मैं दस बजे के बाद सो जाती हूँ।
हम्म।
<laughs> तो अभी इंडस्ट्री में आने के बाद मेरा ऐसा हो गया बारह एक बजे मैं सो जाती हूँ, नहीं तो पहले ऐसा था कि नहीं मैं दस बजते ही मेरी, मैं कहीं भी सो जाती। तो मैंने कहा मैं तो सो जाती हूँ, मैं दस बजे तो आपसे मिल ही नहीं सकती कि मॉर्निंग, मैंने कहा मॉर्निंग में मिलते हैं, नहीं नहीं आज ही प्रोड्यूसर आए चेक आपको काट के दे देंगे, ऐसी सब बातें। तो और वो भी ऐसी लड़की से बात कर रहे हैं वो कि दस साल अपनी लाइफ के ऐसे निकाल के आई हो कि इंडस्ट्री के लोग मुझे तब भी इजी लगते हैं अपनी लाइफ में।
ओके।
<laughs> मतलब ऐसे मैंने लोगों में देखा है कि इंडस्ट्री के लोग, ठीक है बात सब करते हैं, सबके साथ में ऐसी चीजें होती रहती हैं, बट मेरे लिए इजी इसलिए है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये डायरेक्टर या प्रोड्यूसर से मेरी नहीं बनेगी तो मैं कट ऑफ कर देती हूँ, that's it, मैं आगे देखूंगी। बट हमारे इंडस्ट्री में ये तो अपने पास ऑप्शन है ना, बट जहां पर ऐसे जॉब करते हैं कोई लड़की जिसको पचास हजार से लाख रुपए तक सैलरी मिलती हो, उसके ऊपर इतना प्रेशर होता है और उसके पास दूसरा कोई काम ना हो, तो वहां पे कितनी स्ट्रगल है।
हम्म।
जब आपके पास तीन बॉस आपको ऐसे बात करने की कोशिश कर रहे हो, जब आपके पास दूसरा रास्ता नहीं है। मेरे इंडस्ट्री में मेरे पास रास्ता है, मैं एक डायरेक्टर के साथ काम नहीं करूंगी तो डेफिनेटली मैं दूसरे के साथ काम कर सकती हूँ, मैं तीसरे के साथ काम कर सकती हूँ, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, बट सिर्फ क्लिक करने की जरूरत है कि आप में, आपके अंदर टैलेंट है तो कहीं ना कहीं वो क्लिक करेगा।
हम्म।
तो मैंने हमेशा ये सोचा कि मेरे लिए इजी इंडस्ट्री है। कोई बोलता है कि नहीं इंडस्ट्री बहुत खराब है, तो मैं ऐसा ही बोलती हूँ कि नहीं इंडस्ट्री खराब नहीं है, <laughs> इंडस्ट्री में तो बहुत सारे ऑप्शन है मेरे पास।
हम्म।
जहां जॉब करते हैं उनके पास बेचारों के लिए ऑप्शन नहीं रहते, वो लोग जो बोलते हैं उनको करना पड़ता है, इतना प्रेशर होता है दिमाग पे। तो मैंने आ, लोगों से बोला कि नहीं मैं दस बजे के बाद सो जाती हूँ। तो अरे इतनी भी छोटी नहीं हूँ, मैंने कहा बिल्कुल छोटी नहीं हूँ मैं, <laughs> मैं तो बहुत ज्यादा बड़ी हूँ। तो एक्चुअली में क्या है, कोई सामने भी होता है तो मैं अपनी एज बढ़ा के और बताती हूँ। मैं, मेरी आदत है क्योंकि मैं सामने से ऐसी छोटी दिखूंगी तो फिर लोगों के दिमाग में और चलना स्टार्ट होगा, अरे ऐसा वैसा, तो मैं ज्यादा बढ़ा देती थी। तो उसने काफी मेरे को ट्राई किया कि नहीं आज रात में मिलते हैं, चेक काट के देते हैं, ऐसा वैसा। मैंने कहा देखो मिलेंगे तो हम कल ही मिलेंगे, नहीं तो नहीं। कि नहीं आप इतनी भी छोटी नहीं, इंडस्ट्री में आ गई हो तो आप ऐसा नहीं है कि थोड़ा सोचो, प्रोड्यूसर आए हैं आपको तो सोचना पड़ेगा। मैंने क्यों सोचना पड़ेगा, क्लियर बताओ ना, मैं थोड़ा सा समझ नहीं पा रही हूँ, आप समझाओगे तो समझ जाओ।
हम्म।
आ, देखो इंडस्ट्री में आते हैं, देखो कोई भी लड़की हो, आप पे पैसा लगा रहा है प्रोड्यूसर, तो आपको तो सोचना पड़ेगा ना। मैंने कहा वो भी बात सही है, सोच तो रहे हैं, एक्टिंग कर रहे हैं, कितना काम कर, कितना काम होता है। मैंने कहा यहाँ तक का मैंने ये भी बोल दिया मैं पंद्रह बीस दिन की छुट्टी भी लेके आ जाऊंगी, ठीक है, तो बहुत बड़ा काम है मेरे लिए। तो बंदा नहीं मान रहा, तो मैंने कहा देखो मैं सच में बच्ची नहीं हूँ, बट तुम्हारा जो तरीका था ना वो बहुत गलत है, ठीक है। आ, पहली बात तो कोई इंसान इंटरेस्टेड होता है ना ऐसे बात करने में, चीत करने में, तो शायद ये फास्टिंग वाला टैक नहीं चलता है कि हाँ चलो आज ही मिलना है, आज ही मिलना है। जो काम वाले लोग हैं ठीक है कल मिल लेंगे, शूटिंग अभी से तो नहीं हो रही ना, और शूटिंग हो रही है तो आप आओ ना, आप बात करो।
हम्म।
ये क्या मतलब है कि प्रोड्यूसर आए हैं, बातचीत करो उनसे, दोस्ती बढ़ाओ, ये करो वो करो, ये सब सवाल थे। मैंने सीधा बोला, मैंने कहा देखो अभी आप जाओ, नहीं तो मेरा गुस्सा बहुत तेज हो जाएगा और मुझे अच्छा भी नहीं लगेगा कि मैं किसी पे। और पता है क्या है, एक और चीज है, मुझसे ऐसी कोई बात करता है तो मैं पब्लिकली चीजें नहीं करती हूँ, क्योंकि उसकी तो इज्जत नहीं है, मेरी इज्जत बहुत बड़ी है, तो मैं पब्लिकली भी चीजें नहीं करूंगी।
हम्म।
मैं सीधा बोलूंगी जाओ भाई, हाथ जोड़े हैं आपसे, हमें ये सब पसंद नहीं है, तो आप आगे कहीं और देखें। क्योंकि जैसे कि मैंने लड़कियों में भी अभी देखा कि बहुत सारे मीटू के बहुत सारी चीजें लगी हुई थी।
हम्म।
तो पहली बात तो मीटू के देखो लगी, वो भी बहुत गलत बात है, जो भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर ऐसी चीजें करते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत रॉन्ग डिसीजन रहता है उन लोगों का।
हम्म।
जैसे कि लड़कियों का भी मुझे एक पॉइंट सही नहीं लगा कि जब ऐसी नौबत आने वाली होती है तो आप वहां से कट ऑफ क्यों नहीं कर देते? आप कट ऑफ कर सकते हो।
हम्म।
जब आदमी का बिहेवियर ऐसा देख लो कि वो उसको तुमको पता चल जाता है कि वो बंदा तुम्हें इतना इंटरेस्ट ले रहा है, आपको काम से ज्यादा आपको फालतू की बातें करने वाला है, तो वहां से कट ऑफ हो जाओ, ये बातें बनेंगी नहीं। क्योंकि उसका तो कुछ नहीं गया, बट लड़की की इमेज होती है जहां पर लोग बहुत उठा उठा के बोलते हैं अरे ये लड़की वो है, ये लड़की ऐसा हुआ वैसा हुआ। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि जब आपके पास ऐसी चीजें होती है तो आपको कट ऑफ कर देना चाहिए, जाने दो उसको, कोई नहीं फर्क पड़ेगा, आपके काम दस मारे जाएंगे।
अच्छा। अच्छा, थोड़ा सा बिग बॉस के बारे में बात कर लेते हैं, जिस वजह से आप थोड़ा सा लाइमलाइट में आई हैं। अ, फिनाले की बात करूंगी मैं, जब अ, आप बाहर रहकर ट्विटर पर, अ, सोशल मीडिया पर Mannara को सपोर्ट कर रही थी, ये चाह रही थी कि वो जीते, और जैसे ही आप घर में गई उसने आपकी, आपका नाम शेडर में डाल दिया, ये कहकर कि वो आपके साथ दोस्ती नहीं रखना चाहती, आपको पार्टी में नहीं बुलाएगी।
ओके।
तो उस पे आप क्या कहना चाहेंगी?
देखो Mannara की, हाँ मैं ये बोलना चाहूंगी, आ, पहले तो मैं Mannara को पहले से ही जानती हूँ, ठीक है, हम लोगों का बातचीत हैदराबाद से ही है, स्टार्ट है।
हम्म।
Mannara जब मिली थी तो Mannara का अलग नेचर था, अलग तरीका था, शायद वो बिग बॉस के तरीके से चल रहे थे। तो मैंने बोला भी था और अ, मैं ऐसी लड़की हूँ जहाँ पर कोई लड़की ऐसी चीजें कर भी, मैं बड़े हम्बल से बात करती हूँ, ऐसा नहीं।
हम्म।
बट उस वक्त जो, जिस वक्त हमारा झगड़ा हुआ था Mannara से अ, अंदर बिग बॉस में, वक्त क्या था कि मेरा और खानजादी का एक रि- दोस्ती था, ठीक है, जिसपे लोग है ना उंगलियां बहुत उठा रहे थे।
हम्म।
जो आ रहा था वो हमें मतलब बोल ही रहा था।
हम्म।
उस वक्त Mannara मैडम भी आ गई हमारी, ठीक है। Mannara मैडम ने भी ताने मारना स्टार्ट किया। मैंने कहा Mannara अभी मैं उस दिमाग से नहीं हूं कि मैं आपको समझा सकूं, और प्लीज आप जब नहीं समझ सकते हो तो आप मेरे से बात मत करो। इस बात पे बहस होते होते अ, एक सुबह के भी हुआ था, मॉर्निंग का चाय का, चाय का भी ऐसा था, चाय उन्होंने बहुत सारी बना रखी थी और अ, फिर हाँ चाय वाली बात,
हाँ, वो वो सब हमने देखा, वो सब हमने देखा, एपिसोड हमने देखे हैं। मेन जो उन्होंने, एक तरफ आप उनको सपोर्ट कर रही हो और दूसरी तरफ वो आपका नाम षड्यंत्र।
हाँ हाँ मैं आपको वही बता वही वही बताने चाह रही हूँ।
हाँ।
आ, तो Mannara का जो मेरा झगड़ा हुआ था वो एक लॉजिक ही नहीं था, जिसमें लॉजिक नहीं था और हो गया था। और फिर मैंने भी शांत होके बड़े तरीके से मैंने सोचा कि शायद आ, गलती दोनों की तरफ से है, उसको समझ में नहीं आ रहा था और आप फायर कर रहे थे, ठीक है।
हम्म।
तो मैं उस चीज को मैंने ड्रॉप कर दिया। इनफैक्ट मैंने Mannara को आ, जब बाहर निकली तब भी मैं देख रही थी काफी वो इमोशनली गेम को अच्छा खेल रही, क्योंकि इनफैक्ट आ, तीन महीने साढ़े तीन महीने गुजारना बहुत डिफिकल्ट है। मैं जब बिग बॉस में गई थी तो मैं ऑलरेडी गई सोच के गई थी कि मैं ज्यादा ज्यादा दो चार हफ्ते रहूंगी, उसके बाद मैं खुद बोलूंगी भाई मुझे निकाल दो, मैं उतना नहीं सहन कर सकती, क्योंकि एक तो काम इंसान का मारा जाता है, दूसरा वही झगड़े करने, ठीक है। तो मैंने वो दिमाग से गई थी। तो Mannara को जो जर्नी मैंने देखा वो बहुत डिफिकल्ट भी था, as a emotionally, as a मतलब हर तरीके से मुझे लगा कि वो Mannara कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अच्छा गेम खेल रही है, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग एक वही लड़की थी जहां पर मुझे अकेली वही खेलती दिखाई दी, सारा घर उसके ऊपर चढ़वा चढ़ भी जाता था। तो मैं अभी भी रील्स कभी कभी देखती हूँ, बड़े अच्छे से टैकल करने लगी थी। शायद वो कभी कभी ऐसा भी होता है, वो आ जाता है गेम में खेलते खेलते, ठीक है। तो मैंने सोचा कि नहीं, और अ, फिर मुझे लगता है कि हमारे हैदराबाद से काम करती है, मैं चाहती हूँ कि उसको अच्छा काम मिले। तो हमारा एक दिन के झगड़े की वजह से मैं ये नहीं चाहूंगी कि नहीं आ, वो लड़की गलत है और मैं उसको सपोर्ट नहीं करूंगी, तो ऐसा मेरा कोई उद्देश्य नहीं था। मेरी बात थी मेरी बिग बॉस तक, मेरी खत्म हो चुकी है। और बिग बॉस के बाहर मैंने जब उसकी जर्नी देखी तो मैंने कहा कि नहीं, ये इसको विनर बनना चाहिए और अ, मुनावर भी था, अंकिता भी थी, और उनके अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि Mannara को मिलता है तो Mannara थोड़ा अच्छा काम कर सकती है।
अच्छा, अंकिता।
तो मैंने अकॉर्डिंग काम के वजह से मैंने सोचा कि उसको काम मिले अच्छा। और इनफैक्ट मेरे साउथ के कुछ कॉमन फ्रेंड भी है, मैंने उनको भी बोला, मैंने कहा नहीं Mannara बनना चाहिए क्योंकि अब Mannara अच्छी फिल्में करें साउथ में या फिर Bollywood में।
हम्म।
क्योंकि देखो क्या होता है कि आ, जैसे कि मैं आई मैं ट्वेंटी सेवन की हूँ, मुझे पता है ती, आ, तीन चार साल आराम से कूद कूद के काम करूंगी मैं अभी। और यहीं Mannara को देखें तो Mannara अभी आ, उनका एज है और उनकी एज के अकॉर्डिंग उनको अच्छा काम मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। तो मतलब मेरा वैसा वाला था उनके लिए, वैसा नहीं कि नहीं Mannara ने कुछ भी बोला और Mannara को नहीं पता कि मैं बाहर से जो भी हमारे बीच में अंदर हुआ और बाहर सोनिया का क्या इनपुट था। तो सबके नेचर अलग-अलग होते हैं, ऐसा नहीं है। मेरा नेचर हमेशा मैं भूल जाती हूँ, ये मतलब नहीं है कि अरे वो लड़की को ऐसा झगड़ा हो रहा था और लोगों ने बहुत ट्रोल भी किया कि Mannara को बाहर सपोर्ट कर रही थी सोनिया और आ, Mannara ने तो उसको कचड़े कर दिए।
हम्म।
<laughs> मैंने कहा कर दिया, कोई बात नहीं, मुझे कौन सा लेना देना है, मुझे अच्छा लगा। अब एक बात बताओ, पांच लोग हैं, पांच लोगों में आपको ऐसा लग रहा है कि पांच लोगों में से ज्यादा डिजर्व Mannara करती है, चाहे मेरा वैसा नहीं बन रहा है उससे, अंदर नहीं बना।
हम्म।
मैंने कहा तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि Mannara को नहीं मिलना चाहिए, डेफिनेटली Mannara को मिलना चाहिए।
हम्म।
इनफैक्ट आप बिलीव नहीं करोगे तो मैं चाह रही थी कि वो कम से कम विनर नहीं तो टॉप टू में आए, ठीक है, तो मैं उसको चाहती थी।
हम्म।
मतलब ऐसा नहीं है कि हाँ भाई झगड़ा हुआ, झगड़ा सब में होते हैं, झगड़े के बाद क्या चीजें नहीं होती अच्छी। तो मेरा ऐसा नहीं था। Mannara ने, Mannara को वैसे भी जब वो बाहर निकली थी तो शायद किसी ने बोला भी था कि तू क्या कर रही थी, तो बोलती है सॉरी मेरे को कोई और नाम नहीं दिखाई दिया। मैंने कोई बात नहीं। <laughs> तो ऐसा नहीं वो बाहर निकल के
अच्छा, जैसे कि अ, अंग, अ, मतलब फैन फॉलोइंग वाली बात थी, मेरा लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि हमारा टाइम थोड़ा जा रहा है। तो फैन फॉलोइंग वाली बात थी, मुनव्वर फैन फॉलोइंग ज्यादा होने की वजह से जीते, लेकिन अगर इंस्टाग्राम पर आपकी फॉलोइंग आपकी और अंकिता से कंपेयर करें तो आपकी ज्यादा सिक्स पॉइंट टू है, उनकी फोर समथिंग या फाइव समथिंग है। तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि आप थोड़ा उनके साथ उनके कंपैरिजन में ज्यादा रहना डिजर्व कर रही थी, जो आप जिस तरीके से आपका एविक्शन और आपका।
आ, पहली बात तो मैं बोलूं, सच बोलूं, इवेक्शन था, ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है जब आप फॉलोइंग की अकॉर्डिंग या फिर अ, मतलब जैसे कि मैं इवेक्ट हुई थी तो वो अंदर वाले घर वालों की वजह से इवेक्ट हुई थी, मैं बाहर वालों के इवेक्ट नहीं हो सकती थी क्योंकि मुझे ऑलरेडी मुझे कॉन्फिडेंट है, मेरी फैन फॉलोइंग अच्छी खासी है, लोग मुझे अच्छे खासे जानते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
बट जब ऐसा डिसीजन हो जाए कि घर में से लोगों को मतलब इवैक्ट करना है, तो डेफिनेटली उस टाइम मैं बहुत हाई थी। मतलब उस घर में मेरा ही सबसे ज्यादा फाड़ू गेम दिखता था सबको कि मैं ज्यादा अपने पॉइंट रखती हूँ, मैं सबसे बात करती हूँ और इंटरटेनिंग भी मैं अच्छी खासी हूँ।
हम्म,
तो मतलब लोग समझ गए थे कि ये रही, इनफैक्ट सबको पता था ये रही तो सबको बाहर भेजती रहेगी।
हम्म।
तो और जब मैं इवैक्ट हुई तो मुझे भी थोड़ा सा लगा, मैंने कहा यार ये लोग तो मेरे मुकाबले के कोई थे नहीं, बट ठीक है कोई नहीं, अब ये दो चार साल बाद दिखेगा कौन था कौन नहीं था।
अच्छा, आपके बारे में एक, हाँ, आपके बारे में एक गूगल पे क्वेश्चन बहुत ज्यादा सर्च होता है, आपका रिलेशन रिलेशनशिप स्टेटस, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगी?
होता ना। ओके।
लोग सर्च करते हैं कि
हम्म, बहुत सर्च करते हैं, मुझे भी पता है।
<laughs> उस बारे में।
<laughs> बहुत सर्च करते हैं, इसीलिए मेरा भी ऐसा रहता है कि मैं ध्यान नहीं देती हूँ। बहुत सारे लोग तो मीडिया में सामने से ही पूछ रहे होते हैं।
हाँ,
हाँ बट अभी मैं और डेफिनेटली कोई लड़का अच्छी लाइफ में आएगा तो पता चलेगा ही।
तो शाद तो शादी का मतलब कुछ है कि इतने साल तक कर लेनी है या जब मिलेगा तब की जाएगी, ऐसा वाला सीन है?
आ, ऐसा नहीं सोचा मैंने। अ, जो लोग ये सोचते हैं कि शादी के बाद काम नहीं कर पाते, ऐसा कुछ भी नहीं है। शादी के बाद काम कर सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि मुझे अपने आप को टाइम देने की जरूरत होती है। रिलेशनशिप के मैटर में मैं थोड़ा सा अ, ध्यान देती हूँ क्योंकि वो मेरी एक इमेज है। और दूसरा अ, मुझे ऐसा लगता है कि जब रिलेशन किसी के साथ है तो आपको निभाने की कैपेसिटी होना चाहिए जिससे वो बिगड़े ना। तो मुझे ऐसा लगता है कोई लड़का मिलता है तो मेरे में कितनी छवि है, कितनी खूबियाँ हैं कि इसको मैं संभाल सकती हूँ, इसको मैं देख सकती हूँ। तो मैं पहले तो वो देखती हूँ, मैं लड़के से ज्यादा मैं अपने आप को देखती हूँ कि मेरे में कितनी खूबियाँ हैं जो मैं सामने वाले को अ, दो लोग बोलते हैं, दो रिलेशनशिप होते हैं तो लोग बोलते हैं कि सामने वाले को चेंज करेंगे, बट मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को चेंज करती हूँ।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया सोनिया, आपके साथ बात करके अ, अच्छा लगा।
हाँ।